नमस्कार, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम बनाएँगे मटर के निमोने। सर्दियों में ये बहुत ही अच्छे लगते हैं और ये बहुत ज़्यादा बनाए जाते हैं। आप इन्हें एक बार बनाकर ज़रूर खाइएगा। हमने इनमें आलू का भी यूज़ किया है। आप चाहें तो इसकी जगह गोभी का भी यूज़ कर सकते हैं या तो आप इन आलू को भी स्किप कर सकते हैं, केवल मटर के बना सकते हैं। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर हाफ के जी मटर ले ली है, जो कि बिल्कुल फ्रेश है। ये फ्रेश मटर के जब बनते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, इसलिए ये ठंडियों में ज़्यादा बनाए जाते हैं। और हमने यहाँ पर मटर को छील लिया है, ये बिल्कुल फ्रेश मटर है। और हमने मसालों में लिया है धनिया की पत्ती, अदरक, लहसुन, प्याज और हरी मिर्च। इनको हमें बिल्कुल महीन पेस्ट बनाना है। ध्यान रहे कि इसमें हमें हरी धनिया का यूज जरूर करना है, इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और हम अब इन सारे मसालों को मिक्सी जार में डाल देंगे और इसी मिक्सी जार में हम ऐड करेंगे लगभग एक टेबल स्पून जीरा। और इसी मिक्सी जार में ऐड करने के बाद हम इसमें अब ऐड करेंगे लगभग दो टेबल स्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी, जिससे कि इसका पेस्ट बहुत महीन बने। और देखिए हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम मिक्सी जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसका बिल्कुल महीन पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए हमारा पेस्ट बनकर रेडी है और अब हम इसे साइड में रख देंगे। जो हमने मटर लिया था उस मटर को हम सिल पर हल्का दरदरा पीस लेंगे। आप चाहें तो इसे मिक्सी जार में भी पीस सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर सिल का यूज कर रहे हैं क्योंकि मिक्सी जार में ये ज़्यादा महीन हो जाती है। तो इस प्रकार से दरदरा हम मिक्सी जार में पीस लेंगे। देखिए, और वैसे भी अगर आप सिल पर पीसेंगे तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अगर इस प्रकार से निमोना बनाएँगे तो आप एक बार खाएँगे तो यकीन मानिए आप उसे बनाकर बार-बार जरूर खाने का मन करेगा और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो देखिए हमने इस प्रकार से इसे दरदरा पीस लिया है। इसी प्रकार से हम यहाँ पर लगभग पूरी मटर को इसी प्रकार से पीस लेंगे और उसमें से लगभग एक मुट्ठी मटर को हम नहीं पीसेंगे क्योंकि हम उसका खड़ा ही यूज करेंगे। देखिए हमने यहाँ पर इतना पीस लिया है और इतनी खड़ी मटर ही ले ली है। और यहाँ पे हमने कुम्हड़ौरी का यूज किया है, ये घर में बनाई हुई है और मार्केट में भी मिलती है। ये दाल से बनाई जाती है। इस निमोने में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और हमने अब सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में सरसों का तेल गरम कर लिया है। इसमें सबसे पहले हम कुम्हड़ौरी को फ्राई कर लेंगे, लगभग एक मिनट तक फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर, जिससे कि ये अच्छे से पक जाए। एक मिनट चलाते हुए, कंटिन्यू चलाते हुए हम फ्राई करेंगे जिससे कि ये अच्छे से पके और चारों तरफ पके। अब हम इसे निकाल लेंगे और इसी बचे हुए तेल में हम मटर को फ्राई करेंगे। तो हम इसमें एक पिंच हींग ऐड करेंगे और जो हमने पिसी हुई मटर ली थी उस मटर को हम इसमें ऐड कर देंगे।
और साथ में जो खड़ी मटर थी उसे भी हम इसी में ऐड करेंगे और लगभग दो मिनट तक इसे हम फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर। बहुत देर फ्राई नहीं करना है, एक से दो मिनट ही फ्राई करना है। और हमने जो आलू ली थी, यहाँ पर हमने लगभग दो आलू ली थी, जो कि हमने इस साइज़ में कट कर ली थी, वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे और इसे चलाते हुए हम उसी में फ्राई कर लेंगे। कम से कम एक या दो मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे। देखिए ये फ्राई हो चुकी है, अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और आप इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाइएगा। अब हम इसी कढ़ाई में सरसों का तेल ऐड करेंगे और इसी सरसों का तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें पिसे हुए मसालों को ऐड कर देंगे। अब इन मसालों को हमें फ्राई करना है, तब तक फ्राई करना है जब तक इनसे तेल ना अलग हो जाए। तो हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक देते हैं और गैस को हम मीडियम टू लो फ्लेम पर रखेंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें टमाटर भी यूज कर सकते हैं। मसाले हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसमें मटर और आलू तथा कुम्हड़ौरी ऐड कर देंगे और इसे हम लगभग एक मिनट तक चलाते हुए फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें ग्रेवी ऐड करेंगे। तो देखिए हमने इसे फ्राई कर लिया है। अब हम इसमें अपने अनुसार पानी ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें जितना पानी चाहे यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। हमने यहाँ पर लगभग दो ग्लास पानी ऐड किया है और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें इसी, इसे इसी कढ़ाई में पकाएँगे। तो इसके लिए हम इसे ढक देंगे और गैस को मीडियम फ्लेम पर रखेंगे और इसे पकने देंगे। कम से कम पाँच से सात मिनट बाद ये पक गया है। अब हम इसमें कटी हुई धनिया की पत्ती ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके सर्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें अपना कमेंट करिए और लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much. और इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you so.